शुरू करते हैं। बाईसवां प्रैक्टिस सेट है प्लेटफॉर्म का, और मैंने अगर मेरा कोई भी प्रैक्टिस सेट आपको अगर छूटा है तो जाके देख लीजिएगा, क्योंकि सब प्रैक्टिस सेट मैं करवा चुका हूँ टोटल, याद रखिएगा सारा प्रैक्टिस सेट, नहीं तो जाके देख सकते हैं। तो चलिएगा शुरू करते हैं मेरे दोस्त पहला क्वेश्चन के साथ। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, ठीक है, ये आपका प्लेटफॉर्म का रुकमणी का है, है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। निम्नलिखित में से किसे सामाजिक आधिकारिक संरचना के अंतर्गत शामिल नहीं किया गया है? बताइएगा। निम्नलिखित में से किसे सामाजिक आधारिक संरचना के अंतर्गत शामिल नहीं किया गया है? इस ऑप्शन के अनुसार से शिक्षा, ऊर्जा, आवास, परिवहन या स्वास्थ्य, बताइएगा। तो याद रखेंगे आपको इस हिसाब से कौन शामिल नहीं किया गया है, क्वेश्चन पे ध्यान देंगे नहीं, ठीक है। तो बताइएगा, बताइएगा मेरे दोस्त इसमें क्या आंसर होगा। तो याद रखिएगा इसमें ऑप्शन नंबर सी जो है सही होगा। क्यों बता रहे हैं? इसलिए होगा क्योंकि ऑप्शन नंबर दो देखिए ऊर्जा, ठीक है, ऊर्जा याद रखिएगा, और एक चौथा परिवहन, ये दोनों जो है सामाजिक आधारिक संरचना में शामिल नहीं किया गया है, ठीक है, क्लियर हो गए। आगे चलते हैं दूसरा प्रश्न, ठीक है मेरे दोस्त। दूसरा प्रश्न है कि निम्न में कौन से स्वतंत्रता सेनानी ने जेल की दीवारों पर महाकाव्य कमला लिखा था? बताइएगा। महाकाव्य जो है कमला लिखा था, बताइएगा कौन लिखित है ये बताइएगा। स्वतंत्रता सेनानी थी, याद रखिएगा, बताइएगा स्वतंत्रता सेनानी थे वो बताना है, तो कौन लिखा था ये बताइएगा। इस ऑप्शन के हिसाब से आपको बताना है। तो वी डी सावरकर का नाम सुने होंगे, तो वी डी सावरकर जी लिखे थे, याद रखिएगा। जो ऑप्शन नंबर बी लगाए वो सही लगाए होंगे, याद रखिएगा, ठीक है। वी डी सावरकर जी से रिलेटेड एक सवाल क्या है कि उन्नीस सौ चार में जो है ये जो है अभिनव भारत नामक एक क्रांतिकारी संगठन की स्थापना किए थे, याद रखिएगा। अभिनव, ठीक है, अभिनव भारत एक क्रांतिकारी संगठन का जो है ये किए थे, याद रखिएगा, ठीक है। एक और चीज़ है अठारह सौ सत्तावन, ठीक है, सत्तावन की क्रांति, ठीक है, आधारित एक प्रसिद्ध पुस्तक लिखे थे ये, जिसका जो कहिए एक तरह से भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का इतिहास कहा जाता है, याद रखेंगे, ठीक है। चलिएगा, इनका पुस्तक का नाम है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पे लिखे थे, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का इतिहास लिखा हुआ था, याद रखिएगा। चलेंगे तीसरा प्रश्न कैसा लग रहा है ये बताइएगा। निम्नलिखित में से सबसे पुराना है, तो निम्नलिखित में से सबसे पुराना है, क्या पुराना है ये बताइएगा। इस ऑप्शन के हिसाब से आपको जवाब देना है। निम्नलिखित में से सबसे पुराना है, तो इस ऑप्शन के हिसाब से आपको जवाब देना है। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी, अजंता और एलोरा की गुफा जो है सबसे पुराना है, यह ध्यान रखेंगे, ठीक है।
चौथा प्रश्न, लोक नृत्य और राज्यों के युग्मों में कौन सा सुमेलित नहीं है? ठीक है, कौन सा जो है सुमेलित नहीं है ये बताना है। तो इस ऑप्शन के हिसाब से अगर देखा जाए तो कौन सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। लोक नृत्य याद रखिएगा। इस ऑप्शन का जवाब जल्दी जल्दी दीजिए मेरे दोस्त, मैं वेट कर रहा हूँ। तो याद रखिएगा झूमर जो है ये हरियाणा का नहीं है, याद रखिएगा। कजरी उत्तर प्रदेश, तमाशा महाराष्ट्र का, बाउल पश्चिम बंगाल का। तो झूमर है कहाँ का? झूमर बिहार का है, झारखंड का है, छत्तीसगढ़ का है, उड़ीसा का है, पश्चिम बंगाल का है, याद रखिएगा। अति प्राचीन लोक नृत्य है, याद रखिएगा झूमर, जो कि हरियाणा में नहीं होता है, याद रखिएगा। आगे सवाल है, आगे सवाल है आपका कि मुद्रा राक्षस नाटक के लेखक कौन है? तो मुद्रा राक्षस लेख जो नाटक है उसके लेखक कौन है ये बताइएगा। तो मुद्रा राक्षस नाटक के लेखक कौन है? विशाख दत्त है। कौन है? विशाख दत्त है। ऑप्शन नंबर डी जो लगाए हैं वो सही लगाए, याद रखिएगा। चलिएगा, देखिएगा, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य की संख्या है। तो याद रखिएगा एनसीईआरटी का मेरा अगर कल का प्रैक्टिस शीट देखोगे, एक एनसीईआरटी का मैंने वीडियो डाला है जो कि नाइन टू टेन का, उसमें आप देखे होंगे तो उसमें याद रखिएगा, उसमें नाइन टू जो है टेन का मैंने वीडियो डाला है, ठीक है, और उसमें ये क्वेश्चन हूबहू पूछा था, उसमें सिर्फ भाषा पूछा था, इसमें अस्थायी सदस्य पूछ दिया और मैंने बताया था। तो देखिए भाषा जो अगर भाषा पे तब तो आप आंसर का कमेंट करेंगे। भाषा याद रखिएगा छः थे, आधारिक भाषा जो है छः था, लेकिन अस्थायी सदस्य कितने हैं बताइएगा। अस्थायी सदस्य कितने थे ये मैं बताता हूँ तब तो। अस्थायी सदस्य जो है याद रखिएगा दस थे, याद रखेंगे। लेकिन अस्थायी सदस्य कितने होंगे तो समझ जाइए पाँच होंगे, है ना। ऑप्शन नंबर ए जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे, पाँच सदस्य थे, याद रखिएगा। तो अस्थायी सदस्यों की संख्या कितनी है? पाँच, याद रखिएगा। और अस्थायी संख्या जो है दस है। टोटल मिला के कितने सदस्य हुए? पंद्रह सदस्य हुए, याद रखिएगा, ठीक है। अस्थायी सदस्य को याद करना जरूरी है क्योंकि पहले में रूस है, याद रखिएगा, आर से रूस याद रखिएगा, अमेरिका याद रखिएगा, ए से अमेरिका याद रखिएगा, बी से ब्रिटेन याद रखिएगा, ठीक है, बी से ब्रिटेन याद रखिएगा, और एफ से फ्रांस याद रखिएगा, और सबसे लास्ट रखिए चीन। मतलब ये पांचों एकदम जो है अस्थायी सदस्य हैं, और अस्थायी में हमारा भारत आता है, याद रखिएगा, ठीक है। अस्थायी में आधिकारिक भाषा अगर पूछे तो छः मैंने बताया है, जिसमें जो है आधिकारिक भाषा सुन लीजिए, अरबी, चीनी, अंग्रेजी, फ्रांसीसी, रशियन और स्पेनिश, याद रखिएगा ये भाषा है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। इसकी स्थापना कब हुई थी ये बताइएगा, क्योंकि ये बहुत बार बता चुका हूँ मैं। सातवां प्रश्न, हीराकुंड बांध स्थित है, तो हीराकुंड बांध जो है स्थित है कहाँ, ये बताइएगा मेरे दोस्त।
बताइएगा। हीराकुंड बांध जो है कहाँ स्थित है ये बताइएगा। तो हीराकुंड बांध जो है महानदी पे जो है अवस्थित है, याद रखिएगा, जो कि आपको उड़ीसा में पड़ता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो लगाए होंगे वो सही लगाए हैं, याद रखिएगा। ठीक है, आठवां प्रश्न, वर्ष 2001 से 11 के मध्य बिहार में औसत दश जो है दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर कितना है? देखिए 2001 से 2011 की बात हो रहा है, ठीक है, 11 की बात हो रही है। उसके बीच में बिहार का जो औसत दस जो दशकीय जनसंख्या होता है 10 वर्ष के बाद होता है ना, उसमें वृद्धि दर कितनी हुई थी ये बताइएगा। तो याद रखिएगा इसमें जो है ना, जल्दी जल्दी जवाब दीजिए, इसमें ऑप्शन नंबर सी जो लगाएंगे 25.1% वो सही लगाएंगे, याद रखिएगा। कैसा है क्वेश्चन लग रहा है ये बताइएगा। नौवां प्रश्न है, नॉर्वे में अर्धरात्रि के समय सूर्य कब दिखाई देता है? ठीक है, एक चीज़ याद रखिएगा, टॉपिक वाइज चलने वाला है ज्योग्राफी। ठीक है, ज्योग्राफी का सीरीज चलेगा, आप ध्यान से तैयार हो जाइए और टॉपिक वाइज चलेगा, जिसमें वन लाइनर वन डेज होगा, याद रखिएगा, और दूसरे दिन एमसीक्यू होगा, याद रखिएगा, तो तैयार हो जाइएगा। ठीक है, बताइएगा मेरे दोस्त, नॉर्वे में अर्धरात्रि के समय सूर्य कब दिखाई देता है ये बताएंगे। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए 21 जून को दिखाई देगा, याद रखिएगा। कब दिखाई देगा? 21 जून को। ठीक है, चलिएगा दसवां प्रश्न। दसवां प्रश्न है, भारत में पहली पंचवर्षीय योजना का आधार था। तो भारत में पहली पंचवर्षीय योजना का आधार था क्या था बताइएगा। देखिए अगर देखा जाए तो महान महालनोबिस मॉडल जो है ये दूसरा है। ठीक है, मैंने हिंट दे दिया। अब बताइए इसमें कौन होगा। तो नेहरू मॉडल तो नहीं था, ने, नेहरूसी मॉडल भी नहीं था। ऑप्शन नंबर ए है हेराल्ड डोमर मॉडल का था, याद रखिएगा। और प्रथम पंचवर्षीय योजना 1951 से 1956 तक हुआ था, याद रखिएगा। ठीक है, चलेंगे चलिए ग्यारहवां प्रश्न, फाहियान भारत में किसके शासनकाल में आया था? फाहियान जो है भारत किसके शासनकाल में आया था ये बताइएगा। इस ऑप्शन के हिसाब से आपको जवाब देना है। तो फाहियान जब भी आया था चंद्रगुप्त द्वितीय के समय आया था, गुप्त वंश के समय आया था। ठीक है, चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य कह सकते हैं, है ना। तो याद रखिएगा चंद्रगुप्त द्वितीय के समय आया था, याद रखिएगा फाहियान। ऑप्शन नंबर हर्षवर्धन के समय हिंसायान था, याद रखिएगा। चंद्रगुप्त मौर्य के समय मेगस्थनीज आया था, आपको पता होना चाहिए, है ना। तो द्वितीय के समय फाहियान आया था, याद रखिएगा। ठीक है, आगे चलेंगे। बारहवां प्रश्न। बारहवां प्रश्न है कि शांति वन जो है संबंधित है, तो शांति वन जो है संबंधित है किससे बताइएगा। बारहवां प्रश्न का जवाब देंगे। तो याद रखिए शांति वन जो है जवाहरलाल नेहरू की समाधि स्थल है, वहाँ पे याद रखेंगे। तो ऑप्शन नंबर बी जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे, याद रखिएगा। वीवीआई क्वेश्चन है।
ठीक है, देखिएगा बाईसवां प्रैक्टिस सेट चल रहा है मेरा दोस्त। ठीक है, आगे चलेंगे। तेरहवां प्रश्न है, चीन में हांगझू, ठीक है, हांगझू में आयोजित एशिया खेल 2023 के दौरान भारतीय दल का आधिकारिक प्रायोजक किस ब्रांड को बनाया गया? बताइएगा किस ब्रांड को बनाया गया, बताएंगे। इसका आंसर का जवाब दीजिए मेरे दोस्त। तो देखिएगा ये जो बनाया गया है इसका आंसर का जवाब हो गया होगा ऑप्शन नंबर डी, अमूल को। किसे? अमूल को ब्रांड बनाया गया था, याद रखिएगा। ठीक है, जो ऑप्शन नंबर डी लगाया वो सही लगाया तेरहवां प्रश्न का। चलेगा चौदहवां प्रश्न बहुत अच्छा प्रश्न है, झेलम नदी का उद्गम स्थल जो है कहाँ है? बताइएगा। झेलम नदी का उद्गम स्थल बताना है कहाँ है। तो झेलम नदी का अगर देखा जाए तो झेलम नदी है कहाँ? जेके में। जेके मतलब जम्मू कश्मीर में है ना। तो झेलम नदी का उद्गम स्थल भी कहाँ से होगा ये बताइएगा। जम्मू कश्मीर के समीप होगा। ठीक है, जम्मू कश्मीर के कौन से? तो वेरीनाग में होगा, याद रखिएगा। ठीक है, तो वेरीनाग जो है स्थल से, उद्गम स्थल से इसका जो है क्या होगा, झेलम नदी का उद्गम होगा, जो कि कश्मीर के समीप जो है शेषनाग झील भी है, याद रखेंगे। ठीक है, उसी जगह से होगा। चलिएगा पंद्रहवां प्रश्न, अगर यहाँ पे शेषनाग रहता और बोरी बोरी नाग रहता तो बोरी नाग आग लगाते, अगर यहाँ पे बोरी नाग नहीं रहता शेषनाग रहता तो शेषनाग को लगाते। ठीक है, क्लियर हो गए, स्पष्ट समझ गए मेरे दोस्त। चलिएगा पंद्रहवां प्रश्न। पंद्रहवां प्रश्न है कि सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ की जो है गठन कब हुआ था? सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ का गठन कब हुआ था ये बताइएगा। इस ऑप्शन का जवाब दीजिएगा मेरे दोस्त। पंद्रहवां प्रश्न का जवाब दे दिए होंगे, उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ था, याद रखिएगा। जो ऑप्शन नंबर सी दिए याद रखिएगा उन्नीस सौ पैंसठ में, याद रखिएगा। ठीक है, और आपसे एक सवाल है कि एनसीसी का गठन कब हुआ था ये बताइएगा। तो मैं बता देता हूँ उन्नीस सौ अड़तालीस में हुआ था, याद रखिएगा। ठीक है, चलिएगा सोलहवां प्रश्न। सोलहवां प्रश्न है कि भारत का अट्ठाईसवां लेखा महानियंत्रक सीजीए कौन है, बताइएगा। अट्ठाईसवां, याद रखिएगा अट्ठाईसवां। ठीक है, अट्ठाईसवां पूछ रहा है, बताएंगे, बताइएगा मेरे दोस्त। अट्ठाईसवां आपके पास टाइम है, जल्दी बताइएगा क्योंकि ज़्यादा टाइम लीजिएगा तो दिक्कत हो जाएगी। तो याद रखिएगा यहाँ पे गिरीश चंद्र मुर्मू का नाम आप सुने होंगे, वो अट्ठाईसवां लेखा महानियंत्रक सी एस जी सी जी ए है, याद रखिएगा। ठीक है, चलिएगा।
सत्रहवां प्रश्न, सत्रहवां प्रश्न क्या है कि भारत में मसालों का प्रदेश किस राज्य को कहते हैं? तो मसालों का प्रदेश किस राज्य को कहेंगे? तो आप इस ऑप्शन के हिसाब से न बिहार तो है नहीं, ये जान लीजिए। हाँ, कर्नाटक हो सकता है, तमिलनाडु हो सकता है, केरल हो सकता है, लेकिन केरल जब है तो और किसी की आवश्यकता नहीं है। मसालों का प्रदेश केरल को कहा जाता है, याद रखिएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी जो लगाए वो सही लगाए हैं, याद रखेंगे। अठारहवां प्रश्न है, गोवा की मुक्ति कब हुई थी? बताइएगा मेरे दोस्त, गोवा की मुक्ति जो है कब हुई थी ये बताइएगा। तो देखिए गोवा की मुक्ति की अगर बात करें तो ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ सॉरी उन्नीस सौ इकसठ में हुआ था, अठारह सौ में बोल दिया, सॉरी उन्नीस सौ इकसठ में हुआ था। तो गोवा की मुक्ति अगर पूछे तो उन्नीस सौ इकसठ में बताइएगा। ठीक है, जो कि अगर बोला जाए तो उन्नीस दिसंबर, ठीक है, उन्नीस दिसंबर याद रखिएगा उन्नीस सौ इकसठ में हो गया था, याद रखिएगा। ठीक है, गोवा दमनदीप की मुक्ति जो है, गोमन गोवा और दमनदीप दो कब्जे में थे, किसके? तो पुर्तगाल के। दोनों के विरुद्ध जो है भारत सरकार लड़ी, फिर उन दोनों को हटाकर जो है गोवा मुक्त हो गया और दमनदीप भी मुक्त हो गया, याद रखिएगा। ठीक है, इसलिए गोवा में उन्नीस दिसंबर को गोवा मुक्ति दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, और ये कब हुआ पता है? बारहवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बासठ के तहत जो है, याद रखिएगा उन्नीस सौ बासठ के तहत गोवा और दमन दीव को भारत में मिला लिया गया था, याद रखिएगा। बारह, याद रखिएगा बारहवें संविधान संशोधन के तहत पूछेगा आपसे कि गोवा और दमन दीव को भारत में कब मिलाया गया, तो बारहवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बासठ, याद रखिए उन्नीस सौ बासठ, क्योंकि इकसठ में मतलब पुर्तगाल को भगाया, मुक्ति किया, तभी ना ये संविधान संशोधन में जोड़ेगा। तो दमन और दीव को कब जोड़ा? तो याद रखिएगा गोवा और दमन दीव को उन्नीस सौ बासठ में। ठीक है, बारहवें संविधान संशोधन। चलिएगा उन्नीसवां प्रश्न, कालाहारी मरुस्थल स्थित है। तो कालाहारी मरुस्थल कहाँ स्थित है? ये मैंने मेरा अगर जल संधि का पढ़े होंगे या ज्योग्राफी का जो प्लेलिस्ट बना हुआ है वन लाइनर अगर देखे होंगे तो याद रखिएगा उसमें ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। ठीक है, प्लेलिस्ट में याद रखिएगा। ठीक है, बताइएगा इसका आंसर का जवाब दीजिए, उन्नीसवां आंसर का जवाब दीजिए मेरे दोस्त। कालाहारी मरुस्थल स्थित है कहाँ, बताएंगे? तो याद रखिएगा अफ्रीका में। कालाहारी कहाँ है? अफ्रीका में। नाम ही से है कालाहारी, काला भी है हारी भी है, कहाँ है? तो अफ्रीका में। ठीक है, ये याद करने का तरीका मेरे दोस्त। ठीक है, कालाहारी। चलिएगा बीसवां प्रश्न। बीसवां प्रश्न क्या है मेरे दोस्त? शंकराचार्य ने किस स्थान पर मठ स्थापित नहीं किया? बताइएगा। शंकराचार्य ने बताइएगा किस स्थान पर जो है मठ स्थापित नहीं किया, ये बताइएगा। कौन सा ऐसा स्थान है बताइए जो कि शंकराचार्य जो है मठ स्थापित नहीं किए थे।
ठीक है, बताइएगा। तो देखिए द्वारिका में तो किए थे ही, पुरी में किए ही हैं, मतलब उड़ीसा में ही है ना, सिंग सिंगेरी सिंगेरी में भी किए थे, याद रखिएगा। लेकिन मथुरा में जो है नहीं किए हैं, याद रखिएगा। ठीक है, मथुरा में जो है ये नहीं कर पाए थे, याद रखेंगे। तो मथुरा में जो है मठ स्थापित नहीं कर पाए थे, याद रखिएगा। तो ये द्वारिका, पुरी और सिंगेरी याद रखना। एक बद्रीनाथ को भूलिएगा मत, ये भी याद रखिएगा, यही किए थे, स्थापित किए थे बद्रीनाथ। सॉरी यहाँ पे क्या लिख दिया, बद्रीनाथ। ठीक है मेरे दोस्त, बद्रीनाथ जो कि आपका कहाँ है बताइएगा कमेंट बॉक्स में। देखिए शंकराचार्य की अगर जन्म की बात करें तो 7088 ईस्वी में हुआ था, याद रखिएगा। ठीक है, ठीक है ना, याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। और इनकी मृत्यु अगर पूछते आपसे तो आठ आठ सौ बीस ईस्वी में हुआ था, याद रखिएगा, जो कि उत्तराखंड के केदारनाथ में हुआ था, याद रखिएगा। ठीक है, ठीक है। शंकराचार्य के गुरु अगर पूछे तो बताइएगा गोविंद योगी गुरु थे, याद रखिएगा। चलिएगा इक्कीसवां प्रश्न, इक्कीसवां प्रश्न है, बहुत धीरे धीरे आराम आराम से चल रहा हूँ मेरे दोस्त कि आप टाइम से प्रैक्टिस सेट कर लें। कबीर किसके शिष्य थे? कबीर जो है किसके शिष्य थे, इस ऑप्शन के हिसाब से बताइएगा। ठीक है, तो कबीर की अगर बात करें तो याद रखिएगा स्वामी रामानंद के जो है शिष्य थे, याद रखिएगा। जो ऑप्शन नंबर डी लगाए वो सही लगाए, याद रखिएगा। कबीर की बात होती है तो पंद्रहवीं शताब्दी के समय की बात होती है, याद रखिएगा। ठीक है, उस समय के प्रसिद्ध संत थे, याद रखिएगा, जो कि धार्मिक एकता का उपदेश दिया किए थे, उपदेश दिए थे, याद रखिएगा, धार्मिक एकता का। ठीक है, संत कबीर को जन्म अगर पूछे तो आप याद रखिएगा वाराणसी में। ठीक है, वारा याद रखिएगा वाराणसी में। ठीक है, वाराणसी में। ठीक है, वाराणसी कहाँ है? यूपी में। ठीक है, याद रखिएगा। चलिएगा, इनका एक जो है संग्रह है, वाणी है कहिए विजक, पुस्तक भी कर सकते हैं। ठीक है, इनका संग्रह है या वचन का कहिए या जो भी है, तो ये पुस्तक है विजक, ये पूछता है बार बार, इसलिए विजक को तीन भाग में बांटा गया है, याद रखिएगा। पहला भाग है, पहला भाग है साखी, याद रखिएगा। दूसरा भाग है कबीर का, ये तीन जो बीजक है उसमें तीन भाग बांटा गया है, शब्द, याद रखिएगा। और तीसरा शब्द है आपका, तीसरा शब्द क्या है, तो तीसरा है रमैनी। ठीक है, याद रखिएगा। चलेंगे आगे, बाईसवां प्रश्न, बाईसवां प्रश्न है कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी होती है। तो कपास की खेती के लिए अगर पूछे सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी होती है तो क्या होती है बताइएगा। तो ऑप्शन नंबर ए काली मिट्टी होती है, याद रखिएगा। तो अगर पूछे कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त काली मिट्टी होती है तो याद रखिएगा मतलब उपयुक्त क्या होगा? काली मिट्टी। काली मिट्टी को हम लोग रेगुर मिट्टी के नाम से जानते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, अगर मेरा एनसीईआरटी का कोई कल वाला प्रैक्टिस सेट देखा है तो ये क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन मैंने करवाया, याद रखिएगा नाइन टू टेन से जो मैंने करवाया, ये क्वेश्चन आपको एकदम नहीं छूटेगा, क्योंकि ये पूछा था कि काली मिट्टी का दूसरा नाम क्या है, रेगुर मिट्टी है, है कि नहीं। अगर इसलिए मैं करवा रहा हूँ मेरे दोस्त कि बिहार SSC ये समझ के ना करें कि अच्छा नाइन टू टेन का है, स्टेट के लिए होगा, मेरे लिए क्या नहीं, पढ़ लेना है एनसीईआरटी सभी के लिए, क्योंकि सभी एग्जाम का बाप है एनसीईआरटी, याद रखिएगा। आगे चलेंगे, तेईसवां प्रश्न, अंतारा किस देश की समाचार एजेंसी है? बताइएगा। अंतारा किस देश की समाचार एजेंसी है ये बताइएगा। ठीक है, तेईसवां प्रश्न का जवाब देना है। अंतारा अगर है तो आप जवाब दे दिए होंगे ऑप्शन नंबर डी इंडोनेशिया। ठीक है, तो आप सही हैं, इंडोनेशिया जो टिक लगाए हैं वो सही लगाए हैं, अंतारा। इसी तरह देखा जाए तो जापान का, ठीक है, जापान का अगर पूछे न्यूज़ एजेंसी तो क्योडो नाम है, पूछा था ये, है ना, क्योडो एक बार आया है, क्योडो है। अगर इसी तरह आपसे और भी पूछे, जैसे कि आपका भारत का पूछे तो भारत का पूछेगा तो क्या बताएगा, इसलिए मैं भारत का है इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये पूछ सकता है। पीटीआई और एक यूएनआई, ये दो जो हैं न्यूज एजेंसी है, याद रखिएगा भारत के। ठीक है, याद रखिएगा। चलिए आगे, चौबीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में नालंदा जिले का मुख्यालय कहाँ स्थित है? बताइएगा। नालंदा जो जिला है का मुख्यालय कहाँ स्थित है ये बताइएगा। तो जैसे ही नालंदा जिला की बात होगी तो हम अपने बिहार शरीफ को याद कर लेंगे। ठीक है, इसका तो जवाब आप ऐसे भी लगा सकते थे, है ना, याद रखिएगा, जिला याद रखना पड़ेगा। ठीक है, चलिएगा पच्चीसवां प्रश्न, अस्कोट, ठीक है, आस्कोट ऐसे देता है, आस्कोट वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? सोचिए, यूनिक नाम है यार, ठीक है, ठीक है, यूनिक नाम है, जैसे यूनिक लिखते हैं, ठीक है, यूनिक नाम है, बताइएगा। अस्कोट वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है बताइएगा। बहुत आराम से चल रहा हूँ मेरे दोस्त कि आपको आसानी आसानी से टिक लगा सकें, मिला सकें, तो आप आंसर लगा दिए होंगे, है ना। तो आगे चलें तो ऑप्शन नंबर सी उत्तराखंड में है, याद रखिएगा, मतलब यूटी में है, याद रखिएगा। ठीक है, मैंने ऐसे कर रहा था लेकिन आप समझ जाते तो आप टिक लगा देते।
चलिएगा पच्चीसवां प्रश्न देखिएगा, छब्बीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा कथन असत्य है, बताइएगा। तो इसमें असत्य बताना है, ठीक है। तो देखिए लॉर्ड हार्डिंग प्रथम का कार्यकाल भारत में 1844 से 1848 है, एकदम सही था, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अंबर अंबरनाथ का मंदिर जो है महाराष्ट्र में है, एमएच में एकदम है। वेसर शैली से निर्मित है, एकदम सही है, इसमें कोई गलती नहीं है, ठीक है। एक देखिए चालुक्य वंशी नरेश नरसिंह वर्मन, ठीक है, नरसिंह वर्मन वातापी कोंड की उपाधि धारण की थी, एकदम इसमें कोई शक नहीं। वातापी कोंड की उपाधि धारण करने वाला कौन है? नरसिंह वर्मन है, जो कि चालुक्य वंश का नरेश था, याद रखिएगा। ये ऑप्शन नंबर सी जो है यही गलत है। कैसे? चोल शासकों के विषय में जानकारी मृच्छकटिकम से मिलती है, तो ये एकदम नहीं है। नामक ग्रंथ मिलती है, एकदम नहीं। चोल वंश का जो है मृच्छकटिकम से कोई मतलब नहीं है, लेन देन नहीं है, याद रखिएगा, ठीक है। यही असत्य है, याद रखिएगा। मृच्छकटिकम जो हुआ था इसकी जो स्थापना हुई थी गुप्तकालीन में ही हुई थी, ठीक है, गुप्त काल में हुआ था, याद रखिएगा, ठीक है। और अगर आपसे पूछे चेर, चोर, पांडव, ये सब की जानकारी अगर पूछे आपसे तो याद रखिएगा एक संगम साहित्य है उसमें मिलता है, है ना, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। चलिएगा सत्ताईसवां प्रश्न कैसा लग रहा है मेरे दोस्त, इसी स्पीड से चलूँ कमेंट बॉक्स में जरूर करेंगे। संसद की किस समिति को अस्थायी मितव्ययता समिति जो है कहते हैं, बताइएगा। संसद की किस समिति को अस्थायी मितव्ययता समिति कहते हैं, इस ऑप्शन के हिसाब से बताइएगा किसे कहते हैं, ठीक है। तो इस हिसाब से अगर आपको देखा जाए तो आप प्रकलन समिति का नाम सुने होंगे, तो इसे ही कहा जाता है अस्थायी मितव्ययता समिति कहा जाता है, प्रकलन समिति को। जो ऑप्शन नंबर सी लगाए वो सही लगाए, याद रखिएगा, ठीक है। चलेगा, प्रकरण समिति का समिति में लोकसभा के तीस सदस्य होते हैं, याद रखिएगा, मतलब तीस सदस्य होते हैं, याद रखिएगा। चलेंगे आगे चलेंगे। अट्ठाईसवां प्रश्न, अकबर ने तीर्थ यात्रा कर समाप्त किया था। बहुत अच्छा सवाल, अगर मुगल का मेरा हिस्ट्री का देख लिए होंगे वन लाइनर, उसमें ये क्वेश्चन था। और प्रैक्टिस सेट में भी अगर मेरा देखे होंगे एमसीक्यू महामैराथन चलाया हूँ, उसमें अगर देखे होंगे तो उसमें भी था। तो अकबर ने तीर्थ यात्रा कर समाप्त किया था, तो याद रखिएगा वो ऑप्शन नंबर सी पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में किए थे, याद रखिएगा पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में।
ठीक है, पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में किए थे, याद रखिएगा। तो अकबर ने तीर्थ यात्रा कब समाप्त किया? तो पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में। जो ऑप्शन नंबर सी लगाया वो सही लगाया है, याद रखिएगा। ठीक है, ऐसे सबसे पहले तिरसठ से पहले पंद्रह सौ बासठ में दास प्रथा का अंत भी किया था, याद रखिएगा। उसके बाद तीर्थ यात्रा लाए, उसके बाद क्या किया, तीर्थ कर समाप्त किया। उसके बाद क्या किया, पंद्रह सौ चौंसठ में जो है जजिया समाप्त किया था। जजिया कर होता था ना, जजिया, ठीक है, जजिया कर समाप्त किया, याद रखिएगा। अकबर का ये इंपॉर्टेंट बात है, याद रखिएगा। फतेहपुर सीकरी में जो है सिकरी की स्थापना किया, ठीक है। फतेहपुर सीकरी का अकबर कब स्थापना किया? तो पंद्रह सौ इकहत्तर में स्थापना किया, जो कि राजधानी में परिवर्तन कर दिया था उसी समय। इबादत खाना की स्थापना अकबर कब किया? तो याद रखिएगा पंद्रह सौ पचहत्तर में किया था, याद रखिएगा। ठीक है, क्लियर हो गया। चलिएगा, ये सब इंपॉर्टेंट है इसलिए सुन लीजिए। चलिएगा उनतीसवां प्रश्न, पवन द्वारा धूल कणों के निक्षेप से निर्मित स्थल स्वरूप जो है को क्या कहते हैं, बताइएगा। पवन द्वारा जो धूल कणों के निक्षेप से जो निर्मित होता है स्थल स्वरूप को क्या कहते हैं, बताइएगा। इस ऑप्शन के हिसाब से आपको बताना है। तो उनतीसवां प्रश्न क्या अगर देखें तो ऑप्शन नंबर डी लोएश, लोएस को कहते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, लोएस को, ठीक है। चलिएगा तीसवां प्रश्न, Sachin at rate fifty celebrating a maestro, maestro बोला जाता है, नामक पुस्तक हाल ही में किसके द्वारा लिखा गया है, बताइएगा। सचिन पे एक तरह से पुस्तक है, बताइएगा कौन लिखने वाले कौन है, लेखक बताइएगा। तो बोरियल, जो ऑप्शन नंबर बी लगाएंगे वो सही लगाएंगे। बोरिया, बोरिया याद रखिएगा, बोरिया लिख दीजिएगा, बोरिया मजूमदार था, ठीक है, वही लिखे थे, याद रखिएगा। चलिएगा इकतीसवां प्रश्न, बराबर की पहाड़ियों पर स्थित गुफा अशोक ने अपने शासन के किस वर्ष भिक्षुकों को दिया था, किस वर्ष दिया था ये बताइएगा। गुफा जो बनाया था एक तरह से बराबर में पहाड़ी में बना हुआ है, वो अशोक किस वर्ष एकदम भिक्षुकों को दे दिया था, भिक्षुकों के लिए एक तरह से बनाया था, और क्या बताइएगा। इकतीसवां प्रश्न का जवाब दीजिएगा। तो आप अच्छे से जानते हैं बारहवीं शताब्दी में, कब, तो बारहवें वर्ष में दिया था, याद रखिएगा। कब दिया था, बारहवें वर्ष में, बारहवीं शताब्दी में नहीं, शताब्दी तो अलग हो जाएगा, बारहवें वर्ष में दिया था, याद रखिएगा। ठीक है मेरे दोस्त, चलेंगे है ना। यहाँ पे देखिएगा, द्वितीय जैन संगीति 512 ईस्वी में वल्लभी में हुआ, ठीक है, वल्लभी बोला जाता है, वल्लभी में हुआ था, जिसके अध्यक्ष थे कौन, बताइएगा। द्वितीय जैन संगीति हुआ है, पहला जैन संगीति और द्वितीय जैन संगीति, द्वितीय जैन संगीति वल्लभी में, तो जो है उसके अध्यक्ष कौन थे ये पूछता है। जैसे बौद्ध धर्म का तीन हुआ था ना, उसी तरह जैन का दो ही हुआ था, याद रखिए। सॉरी, बौद्ध का चार हुआ था, चार संगीति हुआ था और जैन का दो ही हुआ था, याद रखिएगा। तो याद रखिएगा ये बल्लभी जो है गुजरात में पड़ता है, ये आप जानते हैं, है ना। तो इसके अध्यक्ष कौन थे ये बताइएगा जैन संगीति का। तो देखिए ऑप्शन नंबर ए लगा दीजिए, देवाधीर, देवाधीर क्षमा सरवन थे, याद रखिएगा। ऐसे कहीं कहीं क्षमा सरवन खाली दे देता है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिएगा आगे चलेंगे, ठीक है। ज़्यादा जानकारी तो आपको हिस्ट्री का मॉक टेस्ट करवाता हूँ, उसी में हो जाएगा, याद रखिएगा मेरे दोस्त। अब आंधी आ जाए तूफान आ जाए, आपका प्रैक्टिस सेट अब नहीं छूटेगा, दस बजे रात में हमेशा कंटिन्यू रहेगा, याद रखिएगा। दूसरा चीज़ मेरे दोस्त कि बारह बजे जो सेशन चलता था आपका, ठीक है, वो टॉपिक हमेशा चलेगा, वन लाइनर में चलेगा, जो कि ज्योग्राफी का टॉपिक होगा सिर्फ, याद रखिएगा, जो कि जिसमें इंडिया से लेके वर्ल्ड हिस्ट्री, वर्ल्ड ज्योग्राफी तक, ठीक है, वर्ल्ड ज्योग्राफी तक होगा, उसमें सारा मिलेगा, ठीक है, ठीक है मेरे दोस्त। और दूसरी चीज़ है दो बजे जो चलता है साइंस का, ठीक है, साइंस का आपका वो उसका मॉक टेस्ट चलेगा, याद रखिएगा, मॉक टेस्ट चलेगा मेरे दोस्त, जो कि आपको दो बजे हमेशा मिलेगा, याद रखिएगा। कम ही टाइम में मिलेगा, तीस मिनट चालीस मिनट, लेकिन मिलेगा, याद रखिएगा। और जो सुबह जो आपका जो करंट अफेयर चलता था वो जो है सप्ताह में, ठीक है, सप्ताह में दो दिन या तीन दिन चलेंगे, ठीक है, जो कि आपको सिर्फ स्पीडी प्रकाशन से, याद रखिएगा, दो हज़ार चौबीस का जो है मॉक टेस्ट करवाया जाएगा, ठीक है, मॉक टेस्ट करवाया जाएगा और ऑनलाइन करवाया जाएगा। तो बस यही टाइमिंग रहेगा, याद रखिएगा। तो अगर ज़्यादा डिटेल चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं, आपको जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। तो याद रखिएगा, कंटिन्यू रहेगा। चलिएगा तैंतीसवां प्रश्न, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में स्तंभ, याद रखिएगा, स्तंभ रारी, ठीक है, स्तंभ रारी बंदोबस्त प्रथा प्रारंभ की थी, ठीक है, स्तंभ बंदोबस्त प्रथा प्रारंभ की थी, ये बताइएगा। तैंतीसवां प्रश्न का जवाब देंगे, ये जवाब जरूरी है तो बताइएगा। तो ऑप्शन नंबर डी याद रखेंगे, बिहार में, ठीक है। स्तंभ रा, जो इस, स्त, याद रखिएगा, स्त लिखा हुआ है, स्त मरारी नाम में है, ठीक है, स्त मरारी बंदोबस्त ये लाने वाला जो है प्रथा प्रारंभ की गई थी बिहार में, जो कि सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। कौन किया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस किया था, याद रखिएगा, ठीक है। और लॉर्ड कॉर्नवालिस से संबंधित एक क्वेश्चन था जो कि मैंने एनसीईआरटी में, अगर कल का वीडियो देखोगे तो उसमें आप टिक लगा दीजिएगा। कैसे बताइए इसमें, इसलिए क्योंकि पूछा था कि जो अमेरिका में जो क्रांति हुई थी उस समय, जो अमेरिका में क्रांति हुई थी उस समय जो है अंग्रेज की तरफ से कौन लड़ा था, तो ये कौन है, लॉर्ड कॉर्नवालिस लड़ा था, जिसमें हार मिली थी अमेरिका को, समझिए आज़ादी।
ठीक है, ये पढ़े थे ना, अगर नहीं देखें तो देख लीजिएगा जाकर मेरे दोस्त, वीवीआई क्वेश्चन। अर्थशास्त्र वो भी खान सर का प्रकाशन का, याद रखिएगा, सॉरी खान सर का बोल रहा हूँ, प्लेटफॉर्म प्रकाशन का, ठीक है, देखिएगा। अर्थशास्त्र में वह ऋण जिसकी वसूली संदिग्ध हो अथवा संभव नहीं हो कहलाती है, क्या कहलाती है बताइएगा। अगर अर्थव्यवस्था में वह ऋण जो है जिसकी वसूली संधि हो अथवा संभव ना हो कहलाती है, क्या कहलाती है बताइएगा। इसके सामने चार ऑप्शन है, बताएंगे, बताइएगा मेरे दोस्त। Option number A bad debt कहते हैं, याद रखिएगा। क्या कहते हैं? बैड डेट कहा जाता है, जो कि नहीं हो, नहीं हो कहलाती है बैड डेट, ठीक है, याद रखिएगा। नहीं आंसर में नहीं है, क्वेश्चन का नहीं है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिएगा पैंतीसवां प्रश्न। पैंतीसवां प्रश्न है कि राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया गया था। जवाब दीजिए मेरे दोस्त, क्या होगा? राष्ट्रीय विकास परिषद हुआ, उसका गठन जो है हुआ था कब, ये बताइएगा। चलिए जवाब दे दिए होंगे। 6 अगस्त तो है, क्लियर है, लेकिन 6 अगस्त कब बताइएगा? तो 6 अगस्त 1952 में है, याद रखिएगा, बावन में है, याद रखिएगा। 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को है, याद रखेंगे, ठीक है। चलेंगे आगे, चलिएगा छत्तीसवां प्रश्न, भारत का सर्वाधिक गहरा बंदरगाह है। तो भारत का सर्वाधिक गहरा बंदरगाह कौन सा है बताइएगा। बहुत ही अच्छा सवाल है मेरे दोस्त, पूछा हुआ सवाल है, बताइएगा। तो सबसे गहरा बंदरगाह जो है एपी मतलब आंध्र प्रदेश में, याद रखिएगा, ठीक है, एपी मतलब आंध्र प्रदेश में है, जो कि आपका ऑप्शन नंबर ए विशाखापत्तनम में है, याद रखिएगा। तो विशाखापत्तनम जो है भारत का सर्वाधिक गहरा बंदरगाह है, जो कि आंध्र प्रदेश में स्थित है, याद रखेंगे, ठीक है। आगे चलेंगे, चलिएगा मेरे दोस्त। सैंतीसवां प्रश्न है, उत्तर एवं दक्षिण गोलार्ध में 35 डिग्री 40 डिग्री याद रखिएगा अक्षांश से लेके 60 डिग्री 65 डिग्री अक्षांश तक चलने वाले पवन हैं, तो क्या कहलाते हैं पवन, ये बताइएगा। सैंतीसवां प्रश्न, तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए पछुआ पवन कहते हैं, याद रखिएगा। क्या कहते हैं? पछुआ पवन कहते हैं, याद रखिएगा। पवने ऐसे बोला जाता है, पछुआ पवने, ठीक है। आगे चलिएगा, चलिएगा अड़तीसवां प्रश्न। अड़तीसवां प्रश्न है, जून 2023 में गांधी शांति पुरस्कार 2021 किसे दिया गया है, बताइएगा। जून 2023 में गांधी शांति पुरस्कार 2021 जो है किसे दिया गया है। ये सारा क्वेश्चन मेरा करंट अफेयर का एक प्लेलिस्ट है मेरा बना हुआ मेरे दोस्त करंट अफेयर का, अगर नहीं देखे हैं तो जाके देख लीजिएगा, बहुत पहले से बना के रखा हुआ है। नहीं तो ऐसे 2024 का चल रहा है वन लाइनर में, उसी तरह उसमें मॉक टेस्ट करवाऊंगा, उसमें भी चलेगा, तो देख लीजिएगा। तो जून 2023 में गांधी शांति पुरस्कार 2021 में जो है किसे दिया गया है बताइएगा।
बताइएगा मेरे दोस्त। ऑप्शन नंबर बी जो लगाए होंगे गीता प्रेस गोरखपुर को दिया गया था, याद रखिएगा। ठीक है, चलिएगा उनचालीसवां प्रश्न, नागरिक सेवा का जनक कहा जाता है। नागरिक सेवा का जनक जो है किसे कहा जाता है ये बताइएगा, बताइएगा मेरे दोस्त। नागरिक सेवा जो करने वाला था वो जो है एक ही है, उसे कौन है? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस को कहा जाता है, याद रखिएगा। तो नागरिक सेवा का जनक जो है लॉर्ड कॉर्नवालिस को कहा जाता है, याद रखिएगा। और वारिंग हेस्टिंग को क्या कहते हैं पता है? इसमें ऑप्शन में नहीं है लेकिन सुन लीजिए, वारिंग हेस्टिंग को न्यायिक सेवा का जनक माना जाता है, याद रखिएगा। ठीक है, और लॉर्ड डलहौजी को जानबे करते हैं, हड़प नीति का सिद्धांत अपनाया था। ठीक है, याद रखिएगा। चलिएगा चालीसवां प्रश्न है, father of India unrest, unrest कहा गया है किससे बताइएगा? फादर ऑफ इंडिया अनरेस्ट कहा गया है ये बताइएगा। चालीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। तो चालीसवां प्रश्न का अगर जवाब पूछते हैं तो याद रखिएगा इनका आंसर जो है बाल गंगाधर तिलक कहा जाता है, याद रखिएगा। फादर ऑफ इंडिया अनरेस्ट कहा जाता है बाल गंगाधर तिलक को, याद रखेंगे। ठीक है, किन्हें कहा जाता है? बाल गंगाधर तिलक को कहा जाता है, याद रखिएगा। असंतोष का जनक, क्योंकि गर्म दल के थे ना इसलिए। ठीक है, चलिएगा, मतलब असंतोष, असंतोष टाइप का फैला लेते हैं, शांति रहने ही नहीं देते थे। बहुत अच्छी बात है। चलिए आगे चलिए, बहुत अच्छा इतिहास है इनका, अगर स्पेशल इनका पढ़ाऊंगा ना तो मजा आ जाएगा। चलिएगा, गुरुत्वाकर्षण तरंग अवलोकन के लिए कैबिनेट ने हाल ही में कहा एल आई जी ओ नामक वेधशाला बनाने की परियोजना जो है को मंजूरी दे दी है, बताइएगा। एल आई जी ओ नामक वेधशाला बनाने की परियोजना को मंजूरी दी है, बताइएगा कहाँ, कौन से राज्य में, ये बताइएगा इस ऑप्शन के हिसाब से, या कौन से केंद्र शासित प्रदेश में बताइएगा। तो याद रखिएगा और कहीं नहीं, एम एच मतलब महाराष्ट्र को दे दिया गया है, याद रखिएगा महाराष्ट्र में। ठीक है, चलिएगा बयालीसवां प्रश्न। बयालीसवां प्रश्न है कि संविधान में मूल कर्तव्यों को जोड़ने का उद्देश्य क्यों है, बताइएगा। सवाल उठता है कि मूल कर्तव्य जो होते हैं उसे जोड़ने का उद्देश्य क्या है, बताइएगा। ठीक है, तो मूल कर्तव्य की अगर बात करें तो इस ऑप्शन के हिसाब से अगर देखें तो राष्ट्र विरोधी एवं हिंसात्मक कृत्यों पर नियंत्रण के लिए ये मूल कर्तव्य जोड़ा गया है, याद रखिएगा। ठीक है, राष्ट्र विरोधी थे बहुत लोग, है ना, राष्ट्र विरोधी होते थे, हिंसात्मक कार्य करते थे, कृतियाँ होते थे, उसे नियंत्रण करने के लिए मूल कर्तव्य आए। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। मूल कर्तव्य हम लोग कहाँ से लिए हैं बताइएगा, रूस से लिया गया है, याद रखिएगा। कहाँ से? रूस से लिया गया है, याद रखिएगा, ठीक है। यह सरदार स्वर्ण सिंह समिति रिपोर्ट के तहत मौलिक कर्तव्य को भारतीय संविधान में जोड़ा गया था, याद रखिएगा। सिर्फ ये सब सुन लीजिए, ठीक है, ठीक है, स्वर्ण सिंह समिति के तहत, याद रखिएगा। और केवें संविधान संशोधन, तो बयालीसवें संविधान संशोधन, याद रखिएगा 1976, ठीक है, बताए थे मैंने, याद रखिएगा, ठीक है। और अगर भाग पूछे तो 4 का ए भाग में है। अगर आपसे अनुच्छेद पूछते, ठीक है, आर्टिकल पूछते तो 51 का ए है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिएगा तैंतालीसवां प्रश्न, तैंतालीसवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सी पुस्तक सुधा मूर्ति द्वारा लिखित है? तो एक पुस्तक है जो कि सुधा मूर्ति लिखी है, उसका, उस पुस्तक का नाम पूछ रहा है, बताइएगा। तो उस पुस्तक का नाम अगर आपसे पूछे तो बताइएगा, तो उस पुस्तक का नाम कुछ नहीं, ऑप्शन नंबर डी है, महा, महाश्वेता, याद रखिएगा, महाश्वेता है, याद रखेंगे, ठीक है। चौवालीसवां प्रश्न, चौवालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा संग्रह संग्रहालय जो है कटक में स्थित है? तो कौन सा संग्रहालय जो है कटक में स्थित है, इस ऑप्शन के हिसाब से आपको जवाब देना है, बताइएगा। चौवालीसवां प्रश्न का जवाब देंगे तो याद रखिएगा नेताजी जन्म स्थान संग्रहालय है, याद रखिएगा। तो संग्रहालय जो कटक में है वो नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जो है जन्म स्थान संग्रहालय है, याद रखिएगा, ठीक है। जो कि याद रखिएगा नेताजी का जन्म जो है 23 जनवरी हुआ था, ठीक है, 23 जनवरी, याद रखिएगा 23 जनवरी 1897 में हुआ था, उड़ीसा के कटक में हुआ था, ठीक है, उड़ीसा के कटक में हुआ था, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये जो बना था, ठीक है, याद रखिएगा 122वें जयंती पे इसकी उद्घाटन हुई है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। पैंतालीसवां प्रश्न, पैंतालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा सबसे पुराना grand slam, slam sorry grand slam tennis tournament है, बताइएगा। स्लैम, ठीक है, स्लैम, तो बताइएगा पुराना ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट है कौन सा सबसे पुराना, बताइएगा। तो देखिएगा और कोई नहीं, विंबलडन, बी वन डन जो है यही सबसे पुराना है, याद रखिएगा टेनिस खेल। ये जो हुआ था याद रखिएगा 1877 में आया था, याद रखिएगा, शुरू हुआ था, याद रखिएगा सबसे पहले। उसके बाद तो 1801 जो है 1881 में हुआ था, याद रखिएगा, जो कि यूएस ओपन कहा जाता है, यूएस ओपन कहिए, ठीक है, ओपन कहिए, ठीक है। दूसरा आया था 1891 में, ठीक है, सबसे पहले 1877 में, दूसरा 1881 में, दूसरा 1891 में, ठीक है, याद रखिएगा, क्योंकि इसे फ्रेंच ओपन कहते हैं, ठीक है, फ्रेंच ओपन कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। और एक का आया था आपको 1905 में।
उन्नीस सौ पाँच में क्या आया था? ऑस्ट्रेलिया ओपन, ठीक है, एपी कर दीजिएगा, ठीक है, इसी तरह याद कर लीजिएगा, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं। तो सबसे पहले आया था बी वर्ल्डन खेल टेनिस टूर्नामेंट, जो कि आपको 1877 में आया था, याद रखिएगा। ऑस्ट्रेलिया ओपन आया था 1905 में, ठीक है, ठीक है, ये सबसे अंत में आया था, याद रखिएगा। फ्रेंच ओपन आया था कितना? 1891 में फ्रेंच ओपन। यूएस ओपन कब आया था? तो 1881 में, ठीक है, क्लियर, मैंने बता भी दिया था, ये जरूरी था इसलिए रिपीट कर दिया। 46, चंद्रमा पर अगला मिशन चंद्रयान 4 में भारत किस देश के साथ मिलकर पूरा करेगा? बताइएगा। चौथा, तीसरा भी हो गया, चौथा बताइए किसके साथ मिलकर करेगा? आगामी वाला मैंने वीडियो पढ़ाया है, अगर पढ़े होंगे तो जरूर लगाइएगा। तो याद रखिएगा ये जो है जापान के साथ, किसके साथ? जापान के साथ, ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा। चलिएगा 47, 47 में है कि निम्नलिखित में से थिम्पू किस देश की राजधानी है? बताइएगा। थिम्पू जो है किस देश की राजधानी है ये बताइएगा। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी भूटान की राजधानी है, याद रखिएगा। थिम्पू भूटान की राजधानी है, आप भी जानते हैं, ठीक है, याद रखेंगे। चलिएगा अड़तालीसवां प्रश्न, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ मिलकर अपराधियों, आपराधिक जो मामले होते थे कि जांच के लिए पारस्परिक कानून, कानूनी जो है सहायता संधि पर हस्ताक्षर किया है? किसके साथ बताइएगा। जैसे अपराधी, अपराधी मामलों की जांच की बात हो तो आपको दिमाग में खटक जाना चाहिए कि किसके साथ कर सकता है, तो वो ऑप्शन नंबर बी बेल्जियम के साथ। याद रखिएगा कि मेरा स्पीडी का अगर बुक देख रहे होंगे, पढ़ाए थे, तो उसमें ये क्वेश्चन पूछा था जो कि मैंने बता चुका हूँ, बेल्जियम। चलिएगा उन्नीसवां प्रश्न, शून्य का जो है शून्य का आविष्कार किसने किया था? बहुत ही अच्छा और बहुत ही चर्चित व्यक्ति है, वो है option number B Aryabhata. Aryabhata जो है शून्य का आविष्कार किए थे, याद रखिएगा, ठीक है। आगे चलेंगे, इनकी पुस्तक है आर्यभट्टयम नामक ग्रंथ लिखी गई है, याद रखिएगा, ठीक है। आगे चलेंगे, पचासवां प्रश्न मेरे दोस्त, पचासवां प्रश्न है, एक प्रसिद्ध नारा करो या मरो, ठीक है, किसने दिया था? करो या मरो का नारा किसने दिया था ये बताइएगा। तो याद रखिएगा option number A Mahatma Gandhi दिए थे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप जानते हैं, है ना। चलिए आगे सवाल है 51, 51 है संतरे में कौन सी विटामिन पाई जाती है? तो जहाँ खट्टा होगा वहाँ विटामिन ए तो नहीं होगा, विटामिन बी नहीं होगा, विटामिन डी तो होगा ही नहीं, तो बताइएगा कौन होगा? विटामिन सी होगा, ऑप्शन नंबर सी का सी होगा, याद रखिएगा। चलिएगा 52, निम्नलिखित में से क्या सौर सेल उपयोग करने का एक प्रमुख लाभ है, बताइएगा। प्रमुख लाभ क्या है, ये सवाल है, बताइएगा। तो याद रखिएगा, अगर आपसे पूछे फिफ्टी टू का, तो हाँ इसमें गतिमान पुर्जे नहीं होते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे, क्योंकि देखिए सौर सेल उपयोग करने का एक प्रमुख लाभ यह है कि इसमें गति नाम पुर्जे नहीं होते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, चलिएगा 53 की बात करते हैं। तो याद रखिएगा वायुमंडल में कौन सी गैस की मात्रा सर्वाधिक है, बताइएगा। वायुमंडल में कौन सी गैस की मात्रा जो है सर्वाधिक है, ये बताइएगा। तो याद रखिएगा ये जो है आप जो है इसका ऑप्शन नंबर बी जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे। 78% जो है आपको नाइट्रोजन मिलेगा। उसके बाद सेकंड में ऑक्सीजन आता है किस प्रतिशत के बाद, याद रखिएगा। ऑर्गन जो है आपका zero point zero three percent, zero point sorry nine three percent होगा, याद रखिएगा। और सी ओ टू अगर आपसे पूछे मतलब कार्बन डाइऑक्साइड तो जीरो पॉइंट जीरो थ्री परसेंट होगा। तो ऑर्गन ज़्यादा होता है, कार्बन डाई और कम, कार्बन डाइऑक्साइड जो है और कम होता है, याद रखिएगा। ठीक है, ये एकदम चौथे नंबर पे आता है। चलिएगा 54, कोई वस्तु नियत त्वरण के साथ विराम से चलना शुरू करती है। अगर मेरा साइंस का मॉक टेस्ट देखे होंगे या साइंस का प्रीवियस ईयर का वन लाइनर क्वेश्चन देखे होंगे तो आप ज़रूर से ज़रूर टिक आउट करिएगा, क्योंकि उसमें क्वेश्चन मिला है, हूबहू क्वेश्चन यहाँ है, बताइएगा। समझ गए, हूबहू क्वेश्चन यहाँ है मतलब उसमें पढ़ा चुके हैं कब का, प्रीवियस ईयर से ही पूछता है। तो चलना शुरू करती है, बताइएगा। इसका आंसर का जवाब आप दे दिए होंगे ऑप्शन नंबर ए, सीधे समय के वर्ग का समानुपाती होता है, याद रखिएगा। कोई भी वस्तु नियत त्वरण के साथ चलेगा ना, विराम से चलना शुरू करेगा तो वो सीधे समय के वर्ग के समानुपाती चलेगा, याद रखिएगा। जो ऑप्शन नंबर ए लगाएंगे वो सही लगाएंगे, याद रखिएगा। चलिएगा 55 की अगर बात करें तो पारिस्थितिक पिरामिड का आधार सामान्यतः चौड़ा होता है और यह जो है खाली जगह की ओर संकीर्ण होता है, बताइएगा क्या होगा। इस ऑप्शन के हिसाब से आपको बताना है। ऑप्शन नंबर बी शीर्ष की ओर संकीर्ण होता है, याद रखिएगा। 56, कोई ऊष्मा इंजन 527 डिग्री सेल्सियस पर सूर्य से ऊष्मा लेता है और 27 डिग्री सेल्सियस पर वायुमंडल को ऊष्मा लौटा लौटा लौटा, देखिए यहाँ पे थोड़ा सा गलती होता है, लौटा देता है, तो इंजन की दक्षता क्या होगी। दो को लौटा लौटा हो गया है, ठीक है, तो लौटा देती है, ये देखिएगा, ये काट दीजिए, देता है, तो इंजन की दक्षता क्या होगी ये बताइएगा।
बताइएगा। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी बासठ दशमलव पाँच प्रतिशत होगा, याद रखिएगा, ठीक है, याद रखेंगे, ठीक है। मतलब ये जो देखिए कैसे बांटा हुआ है कि पाँच सौ सत्ताईस किया है, ठीक है, एक तरफ प्लस प्लस जो है दो सौ तिहत्तर जो है उसको जोड़ कर क्या कर दिया गया है, आठ सौ केल्विन कर दिया गया है। डिग्री सेल्सियस है ना, तो सेल्सियस है एक तरफ के जो है दो सौ सत्ताईस, दो सौ तिहत्तर सेल्सियस को और दोनों को जोड़कर केल्विन में कर दिया गया, उससे काट के फिर आपको आंसर कर दिया गया, ठीक है। जैसे देखिए बता देता हूँ, यहाँ पे मैथ है, देखिए पाँच सौ सत्ताईस है डिग्री सेल्सियस है, प्लस देखिए इसको क्या किया गया है दो सौ तिहत्तर से ऐड कर दिया गया, तो इसे आठ सौ केल्विन में बदल दिया गया, ठीक है, जोड़िएगा तो। अब ये सत्ताईस डिग्री सेल्सियस है तो सत्ताईस को फिर दो सौ तिहत्तर से फिर जोड़ दीजिए तो ये तीन सौ के, तीन सौ केल्विन हो गया। अब देखिए इसका क्या होता है, इंजन की दक्षता पूछ रहा है तो आठ सौ माइनस तीन सौ बटा आठ सौ होता है, ठीक है। अब इसको जैसे ही काटिएगा ये दोनों को पाँच होगा, ये एट होगा, अभी दोनों को जैसे ही काटिएगा बगल में हंड्रेड से भागा दे दीजिए तो परसेंटेज में आ जाएगा बासठ दशमलव पाँच आ जाएगा, ठीक है। चलिएगा सत्तावन की अगर बात करें तो दालचीनी पेड़ में जो दालचीनी का पेड़ होता है, पेड़ के किस भाग से एकत्र की जाती है? देखिए दालचीनी का पेड़ है के भाग बताइए से एकत्रित की जाती है, कैसे करते हैं दालचीनी को एकत्र? तो आप जानते हैं छाल से करते हैं, है ना, छाल से प्राप्त करते हैं, याद रखिएगा। चलिएगा ये सब सब पढ़ा चुका हूँ मेरा दोस्त। अट्ठावन सुक्रेज नामक एंजाइम शर्करा को बदल देता है, बताइएगा सुक्रेज नामक एंजाइम शर्करा को बदल देता है तो कैसे बदल देता है ये बताइएगा। बताइएगा मेरे दोस्त। तो ऑप्शन नंबर ए ग्लूकोज एवं फ्रक्टोज में बदल देता है, याद रखिएगा, ठीक है। चलेगा उनसठ, यदि पृथ्वी अपने अक्ष के परितः तेजी से घूमने लगे तो प्रत्येक स्थान में ध्रुवों को छोड़कर, ब्रैकेट में है, ठीक है, ध्रुवों को छोड़कर वस्तुओं के भार में क्या परिवर्तन होगा ये पूछेगा। क्या परिवर्तन होगा अगर प्रत्येक स्थान में वस्तु के भार में क्या परिवर्तन हो जाएगा ये पूछ रहा है। अगर तेजी से घूमने लगे तो पृथ्वी अपने अक्ष के, के परित परितः बताइएगा क्या होगा। तो ऑप्शन नंबर सी भार में कमी होगा, याद रखिएगा, भार में कमी हो जाएगा, है ना। चलिएगा छठे प्रश्न, सॉरी साठवां प्रश्न, यूरेसियल पाया जाता है, बताइएगा यूरेशियल पाया जाता है ये बताइएगा। तो याद रखिएगा यूरेशियल जो है ऑप्शन नंबर डी आरएनए में पाया जाता है, याद रखिएगा। यूरेसियल जो है आरएनए में पाया जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिएगा।
इकसठवां प्रश्न देखिए, इकसठवां प्रश्न है, इसमें दो ऑप्शन है, ठीक है। इकसठवां, ओ इकसठ ही क्वेश्चन तक है मेरे दोस्त, और क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। तो पूर्ण आंतरिक परिवर्तन के द्वारा कौन सी घटना घटती है, ठीक है। तो याद रखिएगा पूर्ण आंतरिक के द्वारा जो है जो घटना घटती है मेरे दोस्त, वो यहाँ पे तो आंसर के हिसाब से अगर देखा जाए तो याद रखिएगा हीरे का चमकना ही पूर्ण आंतरिक होता है। तो ऑप्शन नंबर बी आंसर इसका सही होगा, ठीक है। ऑप्शन और दिखा देते हैं आपको, रुक जाइए। ये मेरे दोस्त इसमें थोड़ा सा क्या है कि एक इकसठवां पेज जो है छूट गया था तो उसे ऐड कर दिया हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए, ठीक है। तो ये सब आंसर जो है नहीं होगा, याद रखिएगा। चलिएगा बासठवां प्रश्न। बासठवां प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में कौन जो है मोलस्का, मोलस्का के अंतर्गत आता है, बताइएगा। निम्नलिखित में से कौन मोलस्का के अंतर्गत आता है, इस ऑप्शन के हिसाब से आपको जवाब देना है, ठीक है। बासठवां प्रश्न का आंसर का जवाब दीजिए। तो इसका टाइम आपको दिया जा रहा है, जल्दी जल्दी जवाब दीजिए मेरे दोस्त, क्या होगा ये बताइएगा, बताइएगा। तो ऑप्शन नंबर बी ऑक्टोपस, ठीक है, ऑक्टोपस होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही है। चलिएगा तिरसठवां प्रश्न। तिरसठवां प्रश्न है कि एक पैराशूट के सहारे कोई आदमी नीचे उतरता है, तो बताइएगा क्या होगा, बताइएगा। तो कुछ नहीं मेरे दोस्त, सीमांत वेग से होगा, याद रखिएगा। जो ऑप्शन नंबर बी लगाए हैं वो सही लगाए हैं, याद रखेंगे। चलिएगा आगे चलते हैं। चौंसठवां प्रश्न है, चौसठ चौसठवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में किसमें यांत्रिक ऊर्जा से ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तन होता है, बताइएगा। किसमें यांत्रिक ऊर्जा से ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तन होता है, तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए सितार में होता है, याद रखिएगा। किसमें, सितार में होता है। चलिएगा पैंसठवां प्रश्न है, बोरेक्स का सूत्र है क्या है, बताइएगा। बोरेक्स का सूत्र है क्या है, बताइएगा। तो याद रखिएगा बोरेक्स का सूत्र अगर पूछे तो इसका जवाब क्या है कि एन ए बी फोर बताए थे, borax N A two B four O seven है into ten S two O है। देखिए यहाँ जैसे ही सेवन है तो देखिए ओ सेवन होना चाहिए, ओ नाइन भी नहीं होना चाहिए, ओ फोर भी नहीं, और बी सेवन बी फोर होना चाहिए तो बी सेवन, तो उल्टा हो गया, तो यही आंसर होगा, याद रखिएगा। ए एन टू होगा, बी फोर होगा, ओ सेवन होगा, याद रखिएगा, ठीक है। ऐसे ही याद करने का तरीका भी है। चलिएगा ये किसका अयस्क है ये बताइएगा, क्योंकि मैं पढ़ा चुका हूँ, याद रखेंगे। चलिएगा छियासठवां प्रश्न, प्रोड्यूसर, ठीक है, प्रोड्यूसर गैस में नाइट्रोजन की मात्रा होती है, बताइएगा। प्रोड्यू प्रोड्यूसर, ठीक है, यूजर बोला जाता है ऐसे, गैस में नाइट्रोजन की मात्रा होती है कितनी प्रतिशत है बताइएगा। तो साठ प्रतिशत याद रखेंगे, कितना प्रतिशत, सिक्सटी प्रतिशत याद रखिएगा।
देखिएगा 67, भोजन विषाक्त करने वाले प्रमुख जीवाणु में कौन शामिल नहीं है? बताइएगा कौन शामिल नहीं है। इस ऑप्शन के हिसाब से आपको जवाब देना है। तो इस ऑप्शन के हिसाब से आप जवाब दे चुके होंगे ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, हीमोफिल्स परटूसिस, परटूसिस, ठीक है, याद रखिएगा, यही है जीवाणु में शामिल नहीं होता है, याद रखिएगा, ठीक है, नहीं तो सब होता है। स्टेफिलोकाकी होता है, क्लाइस्ट्रीडियस डीएम होता है और साल्मोनेला होता है, याद रखिएगा, ये सब जीवाणु है, ठीक है, एक तरह से विषय युक्त जीवाणु है, लेकिन ये जो ऑप्शन नंबर सी है वो नहीं है, याद रखिएगा। 68 की अगर बात करें तो पृथ्वी एवं चंद्रमा के बीच की दूरी को कहते हैं, क्या कहिएगा? पृथ्वी एवं चंद्रमा के बीच की दूरी को क्या कहेंगे? बहुत ही अच्छा सवाल है, भी है क्वेश्चन है मेरे दोस्त, याद रखिएगा। 68 की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, शी श लूनर, याद रखिएगा, ठीक है। चलिएगा आगे चलते हैं। 69, कांच में किस पदार्थ को मिलाने से कांच का रंग हरा हो जाता है? बताइएगा, कांच के किस पदार्थ को मिलाने से कांच का रंग हरा हो जाता है, ये बताइएगा। तो इसका आंसर का जवाब option number C ferrous oxide से होता है, याद रखिएगा। जो ऑप्शन नंबर सी लगाएंगे वो याद रखिएगा फेरस ऑक्साइड। और भी है क्रोमो ऑक्साइड या फेरस ऑक्साइड हो या क्रोमो क्रोमिक ऑक्साइड हो या सोडियम क्रोमेट हो, ये सब होंगे तो याद रखिएगा जो है कांच का रंग हरा होता है, याद रखिएगा, ठीक है, याद रखेंगे। तो 70 प्रश्न, मतलब ये जो आप 69 है ना, यह ऑप्शन में बस यही दिया था, इस जगह पे अगर दे देता सल्फेट मतलब सोडियम क्रोमेट तो वो आंसर हो जाता, ठीक है। अगर इसके जगह पे दे देता क्रोमियम ऑक्साइड तो वो आंसर हो जाता, लेकिन सब में से आपको फेरस ऑक्साइड दिया इसलिए ये आंसर हो जाएगा, ठीक है, याद रखेंगे। चलिएगा 70 प्रश्न। 70 प्रश्न है कि, कि स्थिर ताप पर किसी गैस की निश्चित मात्रा का आयतन उसके दाब के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यह नियम संबंधित है। बताइएगा यह नियम जो है संबंधित है, किससे संबंधित है ये बताइएगा। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए वाइल से है, याद रखेंगे किससे है, वाइल से है। चलिएगा इकहत्तरवां प्रश्न, इसमें से कौन सदिश राशि नहीं है? इसमें से कौन सदिश राशि नहीं है? तो याद रखिएगा घनत्व नहीं है, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी जो है घनत्व नहीं है, याद रखेंगे।
ठीक है, ये अदिश राशि हो जाता। चलिएगा मेरे दोस्त 72 की बात करें तो निम्नलिखित में से किसको सबसे अधिक कंप्यूटर याद रखिएगा स्मृति की आवश्यकता होती है, बताइएगा किसे होती है, ये बताएंगे। 72 का आंसर का जवाब दीजिएगा। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी में, ध्वनि में, ग्राफिक्स, इमेजिंग सब में होता है, याद रखिएगा। चलिएगा 72 की अगर बात करें मेरे दोस्त, ये देखिए प्लेटफॉर्म का है, याद रखिएगा 22वां प्रैक्टिस सेट है, याद रखिएगा 22वां। ताप नियंत्रण एवं पेशीय संकुचन निम्नलिखित में से किस ऊतक द्वारा होता है, बताइएगा किस ऊतक द्वारा होता है, ये बताएंगे। तो आप नॉर्मली जानते हैं किस ऊतक द्वारा होगा, तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए संयोजक जो है ऊतक द्वारा होता है, याद रखिएगा, या संयोजित ऊतक द्वारा होता है, याद रखिएगा। तो वीवीआई क्वेश्चन है, याद रखेंगे। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। 73वां क्वेश्चन खत्म हो गए, अब क्वेश्चन जो है नहीं बचेगा, अब बचा 23, तो ये कंटिन्यू चलेगा आपका रात को 10 बजे, जो कि चल रहा है। एनसीईआरटी का प्रैक्टिस सेट आप देखे होंगे, कैसा लगा इसे रिव्यू दीजिएगा, और इस तरह का स्लो स्लो चलता रहेगा। और याद रखिएगा ज्योग्राफी का टॉपिक शुरू होने वाला जा होने जा रहा है, और एक पॉलिटी का जो है टॉपिक, तो ज्योग्राफी और पॉलिटी का टॉपिक जो है चालू रहेगा। एक दिन ज्योग्राफी वन लाइनर चलेंगे, एक दिन पॉलिटी ऑनलाइन चलेंगे, और अगर नहीं चले तो फिर मॉक टेस्ट चलेंगे, क्योंकि आपको एग्ज़ाम निकालना है 70 नंबर, याद रखिएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। जय हिंद, जय भारत मेरे दोस्त। टाइमिंग बता दिया गया है आपको, उस टाइम पे अपना तैयारी शुरू कर देंगे। Bye bye, tata.